नमस्ते, मेरा नाम उमेश है और Umesh Talk यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। अभी मैं व्हाट्सअप अपना चेक किया तो आप में से काफ़ी सारे लोगों का मैसेज मैंने देखा कि आप में से काफ़ी सारे लोगों ने स्क्रीनशॉट मुझे मारकर सेंड किया है कि यहाँ पे जो ये मैसेज आ रहे हैं इस मैसेज का मतलब क्या है। तो सबसे पहले आपको हम बताते हैं कि जो भी मैसेज के बारे में बात किया जा रहा है, ये मैसेज जो है shram Card धारियों को मिल रहा है। जैसे कि अगर आपने भी shram Card बनवाया होगा तो आपको कहीं ना कहीं ये मैसेज मिला होगा। तो यहाँ पे मैंने तो e shram Card बनवाया नहीं है तो मुझे तो मैसेज मिलेगा नहीं, मुझे पता भी नहीं था कि इस तरह का मैसेज आया हुआ है। लेकिन आप में से काफ़ी सारे लोगों ने बनवाया है तो उनके मोबाइल नंबर पे मैसेज गया था, तो वो लोग स्क्रीनशॉट मारकर भेजे थे कि सर इसका मतलब बताइए। तो इंडिविजुअल हम सभी लोगों का जानकारी जहाँ तक पॉसिबल हुआ है वहाँ तक दिए हुए हैं, लेकिन काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो हम उनको नहीं बता पाए हैं। तो सोचा कि चलिए इस तरह के जो भी श्रम कार्डधारी हैं उनके मन में ज़रूर ख्याल आया होगा कि आखिर ये मैसेज आए हैं, इस मैसेज का मतलब है क्या, क्या हमें करना है क्या नहीं करना है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी के मैसेज के रिगार्डिंग हम बात करने वाले हैं कि वाकई में मैसेज का मतलब क्या है, किनको क्या करना है किनको नहीं करना है, वो सारा चीज़ इस वीडियो में आपको हम क्लियर करके बताएंगे। लेकिन उससे पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है और ऐसे ऐसे वीडियो बनाने के लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी देता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आप सभी को पता ही है कि बहुत पहले जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके तरफ से एक पोर्टल लॉन्च किया गया है जिसके माध्यम से e shram Card बहुत सारे लोग बनवाए हुए हैं। अब e shram Card बनाते समय आप सभी को पता ही है कि आपको जो एक मोबाइल नंबर देना होता है तभी जाकर आपका e shram Card बनता है। तो जो भी e shram Card बनाते समय मोबाइल नंबर दिया गया है उसी नंबर पर इस तरह का मैसेज आया हुआ है। अब इस मैसेज में देख सकते हैं कि साफ-साफ लिखा गया है कि अपना वर्तमान जो पता है उसको अपडेट करें। अपडेट करने के लिए आप चाहें तो सीएससी सेंटर जा सकते हैं और नहीं तो यहाँ पे जो वेबसाइट का लिंक दिया गया है इसके माध्यम से भी आप चाहें तो अपडेट कर सकते हैं। अब यहाँ पे सबसे पहले हम पॉइंट की बात कर लेते हैं कि आखिर किनको अपडेट करना है और किनको नहीं अपडेट करना है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आखिर वर्तमान पता होता क्या है। आप में से काफ़ी सारे लोग जानते हैं, मैं इस बात को समझता हूं, लेकिन जस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए आपको हम बता देते हैं कि आखिर वर्तमान पता होता क्या है। इंसान का दो पता होता है, एक होता है परमानेंट और एक होता है वर्तमान। मतलब परमानेंट वो होता है जहाँ पे आपका जन्म हुआ होता है और वर्तमान जो होता है अभी जहाँ आप रह रहे होते हैं। तो आप क्लियर हो गए कि आपका जो वर्तमान पता है जहां आप रह रहे हैं उसको वर्तमान मानेंगे और जहां आपका जन्म हुआ था उसको आप परमानेंट मानेंगे। बेसिकली बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जहां पे जन्म हुआ होता है वहीं पे उनका प्रेजेंट भी रहता है, सेम सेम रहता है। ऐसे में आप कहीं भी फॉर्म फिलअप करते हैं तो वहाँ पे आपको टिक करने के लिए बोला जाता है परमानेंट और प्रेजेंट एड्रेस सेम है, तो आप यहाँ पे टिक कीजिए, आपका दोनों एड्रेस जो है सेम हो जाएगा। अब इसमें दोस्तों आपको हम बता दें कि कई सारे e shram Card जो धारी हैं वो अपना e shram Card बनवाए हुए हैं और अभी जो है एक जगह से दूसरे जगह वो जा चुके हैं। कहने का मतलब कि जो भी e shram Card धारी है वो कहीं ना कहीं काम करते हैं, किसी न किसी क्षेत्र में काम करते हैं।
तो यहाँ पे अपडेट ये निकल के आया हुआ है कि मान लीजिए अगर आपने बिहार में e shram Card बनवाया था, बिहार के आप निवासी हैं और बिहार में आपका वर्तमान एड्रेस था, लेकिन अभी जो है दिल्ली में जाकर आप काम कर रहे हैं, तो अपना जो वर्तमान पता है वो दिल्ली अपडेट कर लीजिए, क्योंकि इन फ्यूचर किसी भी तरह का बेनिफिट हो गया, किसी भी तरह का दिक्कत होता है तो आपका जो है प्रेजेंट एड्रेस से ही आपको बेनिफिट दिया जाएगा, फिर किसी भी तरह का मतलब कुछ आता है तो आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो कहने का मतलब कि अपना जो प्रेजेंट एड्रेस है अगर आप बदल चुके हैं, मतलब कि आपका जो प्रेजेंट एड्रेस था वहाँ से आप हटकर किसी और जगह जाकर काम कर रहे हैं या फिर रह रहे हैं, तो उस कंडीशन में अपना जो वर्तमान पता है उसको आप यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप में से काफ़ी सारे लोग पूछेंगे कि हम अपडेट करेंगे कैसे, तो आपको हम बता दें कि अपडेट करने के लिए आपके पास दो विकल्प है। इस मैसेज के माध्यम से ही बता दिया गया है कि अगर आप सीएससी सेंटर जाना जा करना चाहते हैं तो सीएससी सेंटर भी जाकर कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास खुद का मोबाइल नंबर है आधार कार्ड में लिंक, तो उसके माध्यम से खुद से लॉगिन करके आप अपडेट कर सकते हैं। अपडेट करने के लिए क्या करना है, आपको ऑफिशियल पोर्टल पे जाना है, लॉगिन करने के लिए दिए गए मोबाइल नंबर जो आप e shram Card बनाते समय दिए हुए उस उसको डालेंगे, ओटीपी आएगा, आधार नंबर डालेंगे, उसके बाद लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद वहाँ पे अपडेट एड्रेस का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आपका परमानेंट तो परमानेंट रहेगा ही, आपको वहाँ पे प्रेजेंट एड्रेस में जाकर अपना जो एड्रेस है उसको अपडेट कर देना है। ये उन्हीं को करना है जिनका प्रेजेंट एड्रेस चेंज हुआ है, जिनका सेम सेम है तो कोई दिक्कत नहीं। आपका अगर प्रेजेंट एड्रेस पहले जो था वही है तो आपको अपडेट करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है, लेकिन इन केस अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस चेंज हो गया है तब इसको आप अपडेट कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि इस मैसेज का मतलब क्या है आप में से काफ़ी सारे लोग समझ गए होंगे। फिर भी आपके मन में किसी भी तरह का डाउट होगा तो नीचे आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी हैं सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।